काजल रागवानी का क्या तूट चुका है दिन? काजल रागवानी को क्या प्यार में मिला धोखा? जी हाँ इन सब की पुस्टी हमने ही खुद काजल रागवानी का इंस्ट्राग्राम एकाउंट पर किया हुआ पोस्ट फिर उसके बाद उन्होंने अपने ही प्यार के बारे में एक लंबी चोड़ी जो बात लिखी है उसमें उस व्यक्ति की बेवफाई के बारे में जो बात उसे साफ जाहिर हो जाता है कि काजल रागवानी कितना उससे प्यार करती थी और आज उस व्यक्ति ने किस तरह उनका दिल तोड़ दिया है। इस बात की पुस्टी इस बात से भी हो जाती है कि भूजपुरी के मसूर एक्टर रानी चटर जी काजल रागवाने को स्ट्रॉंग होने की नसीहत दे रही हैं वो अमोमन अपनी पर्सनल लाइव को मीडिया से हमेशा दूर रखती हैं या फिर पर्सनल बाते करती हैं या फिर समाज में जो हो रहा है उसके बारे में बात करती हैं अगर काजल का कोई फेवरेट टॉपिक है तो वो है उनके पेट्स जी हाँ उनके पेट्स के बारे में या फिर वाइल्ड एनिमल हो या फिर पेट्स एनिमल हो एनिमल के प्रती अपना प्यार काजल रागवानी हमेशा सोशल मीडिया पर दिखाती रहती हैं लेकिन ये पहली दफा है जब काजल रागवानी ने अपने इस पोस्ट से ये बता दिया है कि प्यार में उन्हें भी धोखा मिला है प्यार में उन्होंने भी रुष्वाईया झेली हैं लेकिन उस व्यक्ति को वो इसी तरह छोड़ना नहीं चाहती जिस तरह से उस व्यक्ति ने उनके कर देंगी हमारे स्क्रीन पे आपको यह पोस्ट दिख रहा होगा और अगर आपको यह पूरा पोस्ट परना है तो काजल रागवानी के इंस्टाग्राम एकाउन को आप फॉलू कीजिए उससे यहां पर आपको सारी जानकारिया मिल जाएंगी आप देख सकते हैं कि किस तरह क काजल रागवानी ने लिखी हैं आपको यह यह भी बता दे कि यहां काजल रागवानी ने अपने प्यार के लिए यह भी कहा है कि कभी यह लव्ज जो मेरी जुआ है वह तेरे लिए दुआएं मांगती थी लेकिन आज तेरी इन हरकतों उसको देख कर आज कुछ जो थो व्यक्ति तो खेसारी लाल यादों के साथ जोड़ा जाता था लेकिन काजल रागवानी ने भी अपने गई इंट्रिव्यूस में और खेसारी ने पने कई इंट्रिव्यूस में कहा है कि वह एक अच्छे दोस्त हैं इससे ज्यादा कुछ नहीं है तो क्योंकि अब जिस तरह से काजल रागवानी ये पोस्ट जाल रही है उससे ये सीधे लग रहा है कि वो व्यक्ति तो खेसारी लाल यादो बिल्कुल नहीं हो सकते वो व्यक्ति तो खेसारी लाल यादो बिल्कुल नहीं हो सकते हो सकता है कि काजल रागवानी जल्द ही उस व्यक्ति का खुलासा भी करे बूच्परी जगत की होट और मसाल एदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले